दोस्तों सबसे पहले लाइव प्रूफ देख लो मोबाइल की स्क्रीन पर। आज मैं आपको Ram Fincorp personal loan app से पूरे बारह हज़ार रुपये का loan live proof bank account में ट्रांसफ़र करने का कंप्लीट तरीका बताने वाला हूं। दोस्तों इस लोन को लेने के लिए सिर्फ और सिर्फ दो मिनट लगते हैं और यहाँ पर इस लोन के लेने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि यहाँ पर अगर आपका सिविल स्कोर लो हो चुका है, आपका सिविल स्कोर डाउन हो चुका है, तो भी इमरजेंसी पड़ने पर यहाँ पर आपको इंस्टेंट personal loan मिल जाएगा। अब इस लोन को लेने के लिए इसकी एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया क्या होने वाला है वो भी देख लें। उसमें हम देखेंगे इसके फीचर एंड बेनिफिट की बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा हंड्रेड परसेंट पेपरलेस तरीके से आपको लोन मिलता है। कोई भी आपसे कोलेक्टर नहीं लिया जाता है, यानी कि कोई भी पैसा नहीं लिया जाता, कोई भी चीज़ आपकी गिरवी नहीं रखी जाती है। और इसके साथ साथ आपको यहाँ पर जो लोन मिलता है वो बारह महीने से लेकर साठ महीने के लिए मिलता है। नीचे आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर आप कम से कम एक हज़ार रुपये और मैक्सिमम एक लाख रुपये तक का इंस्टेंट लोन ले सकते हैं। और यहाँ पर इंस्टेंट अप्रूवल होता है, फास्ट डिसबर्सल होता है। अब इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर देख लें, लोन लेने के लिए आपकी जो एज है वो अट्ठारह साल से लेकर अट्ठावन साल के बीच होनी चाहिए। आप एक इंडियन सिटीजन होने चाहिए और आप सैलरीड व्यक्ति या सेल्फ एम्प्लॉय दोनों में से किसी भी कैटेगरी में आते हैं लोन मिल जाएगा। अब यहाँ पर इनकम की बात करेंगे, अगर आप सैलरीड हैं तो आपकी इनकम होनी चाहिए अट्ठारह हज़ार पर मंथ और अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉय हैं तो आपकी इनकम होनी चाहिए इक्कीस हज़ार छः सौ रुपये पर मंथ। सिविल स्कोर की बात करेंगे तो कम से कम छः सौ या छः सौ से ज़्यादा का सिविल स्कोर चाहिए। और बताया गया कि अगर आपका सिविल स्कोर नहीं है और आप पहली बार लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, सिविल स्कोर जीरो है, तो भी यहाँ पर एन टी बी के तहत यानी कि न्यू टू आप जो है न्यू कस्टमर हैं तो आपको पहली बार में जीरो सिविल पर भी यहाँ पर लोन मिल जाता है। इसके साथ साथ बताया गया है कि भाई और आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड और एड्रेस प्रूफ ये तीन डॉक्यूमेंट यहाँ पर देने पड़ेंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पर सबसे पहले एक तो छोटा लोन मिलता है, बहुत बड़ा लोन यहाँ पर नहीं मिलता है और शॉर्ट टाइम के लिए आपको यहाँ पर लोन मिलता है। तो लोन अप्लाई करने का डायरेक्ट तरीका मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों इस ऐप का डायरेक्ट लिंक आपको मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स बॉक्स में। जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे आप सीधे प्ले स्टोर पर पहुंच जाएंगे और प्ले स्टोर पर पहुंचने के बाद दोस्तों आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, जब आप इस ऐप पर आएंगे तो इस ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे और इंस्टॉल करने के बाद ओपन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ओपन पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा, गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे। अब उसके बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा, यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा, ओ टी पी यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा, यहाँ पर है get your personal loan easy step, ठीक है, के वाई सी, पर्सनल डिटेल और गेट your offer. तो दोस्तों अभी हमें जो है यहाँ पर अपने लोन का ऑफर देखना है, गेट कैश पर क्लिक करेंगे। अब उसके बाद हमारे सामने ये वाला इंटरफेस आएगा, ram fincorp. यहाँ पर बताया गया है कि भाई यहाँ पर जो है इंस्टेंट आपको लोन मिलेगा, उसके लिए पैन कार्ड, आधार कार्ड देना है, पर्सनल डिटेल भरनी है और उसके बाद आपको लोन मिल जाएगा। गेट स्टार्टर पर क्लिक करेंगे। अब उसके बाद दोस्तों हमारे सामने ये वाला इंटरफेस आता है, यहाँ पर देखने को मिलेगा enter your name as per PAN card, आपके पैन कार्ड पर जो आपका नाम है वो डाल देंगे। इसके साथ साथ यहाँ पर अपनी एक जीमेल I D डालकर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे।
अब दोस्तों उसके बाद हमारे सामने आता है के वाई सी वेरिफिकेशन। यहाँ पर देखने को मिलेगा वेरीफाई आधार कार्ड। अब यहाँ पर दोस्तों वाया आधार ओ टी पी या वाया डिजिटल लॉकर, इन दोनों में से किसी एक ऑप्शन का चुनाव करके आप अपने आधार कार्ड का वेरिफिकेशन करेंगे। वेरिफिकेशन करने के बाद दोस्तों आप जो है नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर आपको लोन का पर्पस बताना होगा। लोन का पर्पस यानी कि आप लोन क्यों लेना चाहते हैं। मेडिकल इमरजेंसी है, सैलरी डिले हुई है, पर्सनल इमरजेंसी है, education, rent bill and other, इनमें से किसी एक ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद हमारे सामने ये वाला इंटरफेस आएगा, एंटर लोन अमाउंट। अब जितने रुपए का भी आपको लोन लेना है अपनी अमाउंट यहाँ पर डाल देंगे। अब आपको दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार रुपये जितने भी चाहिए यहाँ पर आप डालकर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे सामने आता है हमारा जेंडर, यानी कि हमें अपना जेंडर बताना है, तो मेल या फीमेल हम किस कैटेगरी में आते हैं जेंडर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद हमसे पूछा जाता है मैरिटल स्टेटस, आप सिंगल हैं या आपकी शादी हुई है तो मैरिड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे सामने आता है हाईएस्ट एजुकेशन, हम कितने पढ़े लिखे हैं मैक्सिमम, तो यहाँ पर टेंथ पास है तो टेंथ पर क्लिक करेंगे, टेंथ से कम है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, सेकेंडरी पास है यानी कि ट्वेल्थ पास है यहाँ पर क्लिक करेंगे, कोई डिप्लोमा कर रखा है तो यहाँ पर बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री है तो किसी एक यहाँ पर डिग्री को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हमारे सामने ये वाला इंटरफेस आएगा एम्प्लॉयमेंट डिटेल, यहाँ पर सैलरीड या सेल्फ एम्प्लॉय आप किस कैटेगरी में आते हैं सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद हमारे सामने आता है मोड ऑफ पेमेंट, आपको जो सैलरी मिलती है या आपको जो इनकम होती है वो आपके बैंक में जाती है, बैंक ट्रांसफ़र है, चेक मिलता है या कैश से मिलती है, सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखने को मिलेगा आपकी जो भी कंपनी है जिसमें भी आप काम करते हैं उस कंपनी का नाम डालकर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखने को मिलेगा एंटर your official email, अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं वरना आप स्किप कर सकते हैं, कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे सामने आता है your designation, ठीक है, तो यहाँ पर associate, executive manager, senior manager, C E O या अदर, मतलब हम जो काम करते हैं वो किस कैटेगरी में आता है, हम मैनेजर हैं, सीनियर मैनेजर हैं, तो अगर आप किसी ऐसी कैटेगरी में आते हैं जो इसमें नहीं है तो आप अदर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे सामने आता है मंथली इनकम, हम महीने में कितने पैसे कमा लेते हैं, मंथली हमारी सैलरी कितनी है, अपने यहाँ पर सैलरी डालेंगे या नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आता है वर्क एक्सपीरियंस, हमें कितने साल का एक्सपीरियंस है, जीरो से दो साल का, दो से पाँच साल का, पाँच से आठ साल का, आठ से दस साल का या मोर देन दस साल का, तो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आता है मंथली इनकम सैलरी डेट, हमें किस तारीख को सैलरी मिलती है अपनी एक डेट को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। अब उसके बाद आता है your residence, हमारा अपना घर है तो ऑन पर क्लिक करेंगे और हम किराए पर रहते हैं, रेंट पर रहते हैं तो रेंट सेलेक्ट करेंगे। अब उसके बाद हमारे सामने आता है कंफर्म your address, ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जो आधार कार्ड है उसका एड्रेस देखने को मिल जाता है, अपने एड्रेस को सिलेक्ट करके नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब उसके बाद दोस्तों आपसे पूछा जाता है कि यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना होगा, तो जो भी आपका बैंक अकाउंट है जिसमें भी सैलरी आती है उस बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों हमने जो है अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लिया, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा फैच यूजिंग फोन नंबर, ये जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपनी बैंक स्टेटमेंट को अपलोड करना होता है। आप नेट बैंकिंग के द्वारा भी कर सकते हैं, अपलोड स्टेटमेंट के द्वारा कर सकते हैं, पर ऊपर वाला दोस्तों कुछ ही सेकंडों के अंदर, ठीक है, यहाँ पर जो है आपका बैंक स्टेटमेंट ऑटोमेटिक ले लिया जाता है। इस पर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमसे पूछा जाता है कि हमारे बैंक में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर को डालेंगे एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा, ओ टी पी यहाँ पर डालकर वेरीफाई क्लिक वेरीफाई करेंगे। उसके बाद यूज अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो स्टेटमेंट है देखो, उसके बाद हमारी जो स्टेटमेंट है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर ले ली गई है। और उसके बाद दोस्तों हमारे सामने आता है हाई कैलाश सिंह, हमारा नाम देखने को मिलेगा। हमारी के वाई सी हो चुकी है, पर्सनल डिटेल आ चुकी है। अब यहाँ पर देखने को मिलेगा अंडर रिव्यू, यहाँ पर आपको कुछ समय लग सकता है। उसके बाद वेरिफिकेशन होने के बाद आता है वेरीफाई बैंक डिटेल, इस पर मैं क्लिक करूँगा और जैसे क्लिक करूंगा दोस्तों हमारा जो लोन का ऑफर है वो बारह हज़ार रुपये का निकल कर आया है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अप्रूव लोन अमाउंट बारह हज़ार रुपये है। बारह हज़ार रुपये जो हमें मिलेंगे उसमें चौदह सौ सोलह रुपये की प्रोसेसिंग फीस काटी जाएगी और बारह हज़ार में से नेट डिसबर्जल होगा दस हज़ार पाँच सौ चौरासी रुपये हमारे बैंक में जमा होगा। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर जो लोन मिलता है वो शॉर्ट टर्म के लिए मिलता है, तो यहाँ पर हमें सिर्फ और सिर्फ तीस दिन तक के लिए लोन मिल रहा है और इस लोन को जो रिपेमेंट करना है वो पंद्रह हज़ार छः सौ करना है। तो भाई काफ़ी कॉस्टली लोन यहाँ पर हमें पड़ रहा है। कितना कॉस्टली है तो सबसे पहले मैं एक बार वो भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर हमें जो लोन मिल रहा है दोस्तों वो कितना हमारे बैंक में जा रहा है, दस हज़ार पाँच सौ चौरासी। तो दस हज़ार पाँच सौ चौरासी, ठीक है, और माइनस करेंगे तो पंद्रह हज़ार छः सौ हमें रीपेमेंट करनी है। तो टोटल मिलाकर पाँच हज़ार सोलह रुपये आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा अगर आप यहाँ पर तीस दिन तक के लिए लोन लेते हैं। तो यहाँ पर अगर बहुत ज़्यादा इमरजेंसी है तभी लोन लें, वरना वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको True Balance का लिंक मिलेगा, उस पर जाकर लोन के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ से सस्ता ही लोन मिलने वाला है। पर आपको लगता है कि कहीं से लोन नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ पर लोन ले सकते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि यहाँ पर आपको अपने दो रेफरेंस देने होंगे। तो सबसे पहले आप जो है पहले रेफरेंस का नाम बताएंगे, उसका कॉन्टैक्ट नंबर डालेंगे, उसका रिलेशन बताएंगे। ऐसे ही फिर दूसरे व्यक्ति का जो है यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर बताएंगे, नाम बताएंगे, ठीक है, और क्या रिलेशन है वो बताकर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा एंटर your bank detail. अब जिस बैंक अकाउंट में आप ये पैसा लेना चाहते हैं उस बैंक की पूरी डिटेल डालेंगे। तो यहाँ पर जो है बैंक होल्डर का नाम बताएंगे, जिसके नाम से बैंक अकाउंट है उसका नाम बताएंगे। अकाउंट नंबर यहाँ पर डालेंगे, फिर से अकाउंट नंबर डालेंगे, I F S C code डालेंगे और बैंक का नाम बताकर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों देखने को मिलेगा कंप्लीट your E mandate. अब यहाँ पर हमारा जो है वो ई मैंडेट होगा, यानी कि जो भी हमें ये पैसा मिल रहा है वो हमारे बैंक से भी काटा जाएगा, तो उसकी अथॉरिटी हमें यहाँ पर देनी होती है। कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखने को मिलेगा दोस्तों आर के बंसल फाइनेंस कंपनी है, एन बी एफ सी है, जिससे हमें जो है लोन मिलेगा और आपका बैंक वगैरह यहाँ पर देखने को मिल जाएगा जिस बैंक में आप इस पैसे को लेना चाहते हैं। अब यहाँ पर आपको एक्सिस बैंक देखने को मिल जाएगा। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, आपके अगर दो बैंक हैं तो आप किसी एक बैंक का, ठीक है, वेरिफिकेशन कर सकते हैं, बैंक स्टेटमेंट लगा सकते हैं और दूसरे बैंक में आप पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि सेम ही बैंक में आपको पैसा ट्रांसफर करना है, इसलिए हमारे केस में दूसरा बैंक है। अब यहाँ पर डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। मैं डेबिट कार्ड को सिलेक्ट करूंगा और डेबिट कार्ड को सिलेक्ट करने के बाद ऑथेंटिकेट पर क्लिक करूंगा। यहाँ पर फिर से डेबिट कार्ड को सिलेक्ट करके चेकबॉक्स को सिलेक्ट करके सिलेक्ट करके सबमिट पर क्लिक करूंगा। तो दोस्तों हमारे सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। यहाँ पर मैं प्रोसीड पर क्लिक करूंगा और प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अपने डेबिट कार्ड के जो नंबर होते हैं सोलह, उनको यहाँ पर डाल दूंगा। मेरा डेबिट कार्ड कब तक वैलिड है यहाँ पर डाल दूंगा।
और मेरे डेबिट कार्ड यानी कि ए टी एम कार्ड का जो सिक्योरिटी पासवर्ड है यहाँ पर डालकर एक्सेप्ट पर क्लिक करूँगा। तो उसके बाद मेरे मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा, ओ टी पी यहाँ पर डालकर अप्रूव पर क्लिक करूँगा तो हमारा जो ई मैंडेट है दोस्तों वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है, यहाँ पर देखने को मिलेगा। उसके बाद मैं प्रोसीड पर क्लिक करूँगा और जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करूँगा दोस्तों यहाँ पर हमारा बैंक देखने को मिल जाएगा, अकाउंट नंबर देखने को मिलेगा। कंटिन्यू पर मैं क्लिक करूँगा और जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर हमारा दोस्तों सैंक्शन लेटर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर सैंक्शन लेटर है, यहाँ पर चेक बॉक्स को सिलेक्ट करके डिसबर्सल लोन पर क्लिक करूँगा और जैसे ही डिसबर्सल लोन पर क्लिक करूँगा दोस्तों ये आप देखेंगे चौबीस से लेकर अड़तालीस घंटे के अंदर ये पैसा हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होता है, ऐसा बताया गया है कि पर, पर दोस्तों दो घंटे के बाद मेरे बैंक में ये पैसा आ गया था और मेरे ऐप में पंद्रह हज़ार छः सौ की मुझे रीपेमेंट करनी है, यहाँ पर आपको देखने को मिल गया था। उसके बाद रीपे now पर क्लिक करके आप इसकी जो है रीपेमेंट भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है ram fincorp ऐप पर जाकर इंस्टेंट पर्सनल लोन ले सकते हैं। इस ऐप का डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।